हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपका होस्ट जस्ट फॉर कोड। दोस्तों आ गया हूँ आप लोग लेकर अमेजिंग पार्ट लेके ई कॉमर्स डेवलपमेंट का, यानी कि जो हमारा ई कॉमर्स का project चल रहा था उसी का ये पार्ट है। तो होम पेज पे अब हमें काम करना है, यानी कि जो हमारा क्रोजल है उसको शो करना है, स्लाइडर यानी कि। तो अपना वी एस कोड में भी ओपन कर लीजिए जरा, मैंने यहाँ पर भी ओपन कर लिया और वी एस कोड में भी ओपन कर लेता हूँ, यानी कि जो हमारा project है ई कॉमर्स वाला उसको मैं अपने वी एस कोड में भी ओपन कर लेता हूँ। इस तरीके से हमें होम पेज पे काम करना है। एम्प्लॉय डॉट जे एस को कट कर दीजिए, एम्प्लॉय डॉट HTML को भी कट कर दीजिए और इसको मिनिमाइज करके इंडेक्स डॉट HTML ये वाला जो होम पेज पे इसको ओपन करिए ज़रा। देखिए यहाँ पर दो कंटेनर फ्लूइड होगा, स्टार्ट मेन पेज coding, ये वाला जो कंटेनर फ्लूइड है ये वाला कॉपी करिए ज़रा, कंट्रोल सी करके। मैंने इस तरह से कॉपी किया, इसके जस्ट ऊपर यानी कि इसी के जस्ट ऊपर कंट्रोल भी कर देना इस तरीके से, और यहाँ पर इंटर प्रेस कर देंगे, ठीक है। ये देखिए इसके अंदर तीन कंटेनर है और इन दोनों में जो अगर मार्जिन टॉप लगा होगा ये वाला, तो यहाँ से हटा के इस चीज़ को ऊपर ऑलरेडी लगा होगा तो आपको कुछ नहीं करना है। अगर हम रिलोड करके टेस्टिंग करें तो ये जो कंटेनर है इसमें ट्रेंडिंग प्रोडक्ट लिखा हुआ ये सब हटा दीजिए यहाँ से, रो वगैरह हमें नहीं चाहिए, सिर्फ हमें कंटेनर फ्लूइड चाहिए इस तरीके से। और रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो अभी यहाँ पर आपको कुछ नहीं दिखेगा, ये देखिए ना जैसे पहले दिख रहा ऐसे दिखा। तो ये हमें कंटेनर फ्लूइड में चाहिए, हमारा साथ कंटेनर है इसको फ्लूइड कर दिया, कंटेनर हाइफन फ्लूइड ये हमने कर दिया। इसमें जो पैडिंग लगा हो वो सब हटा दीजिए, यानी कि शेडो भी रहने दीजिए, शेडो ये बस पैडिंग हटा दीजिए। इस मैंने पैडिंग हटाया, ये मैंने हटा दिया है। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे इस चीज़ की तो ये फुल विड्थ में दिखेगा, यानी कि फुल विड्थ में अभी कुछ नहीं दिखेगा आपको, यहाँ पर है वो चीज़, ठीक है। तो अब हमें कैरोजल बनाना है, तो कैरोजल बनाने के लिए आप डब्ल्यू थ्री स्कूल पर जाएंगे इस तरीके से, यहाँ पर लिखेंगे bootstrap फाइव, तो bootstrap फाइव लिख देना इस तरीके से। और देखिए जो डब्ल्यू थ्री स्कूल वाला लिंक दिखेगा इस पर जाएंगे, नीचे की तरफ जाके देखेंगे तो देखिए यहाँ पर कैरोजल नाम का कैरोजल होगा, कैरोजल इसको बोलते हैं कैरोजल। इसी तरीके से हमें ये बनाना है, यानी कि ये चीज़ हमें बनाना है। तो हमें कैप्शन वाला बनाना है जिसमें कैप्शन हो, जैसे ये वाला जिसमें टेक्स्ट हो जो है ना, ये हमें बनाना है। तो फिलहाल आप यहाँ से भी हिंट ले सकते हैं किस तरीके से कैरोजल बनाना है। फिलहाल मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपको आइडिया नहीं तो यहाँ से भी हिंट वगैरह ले सकते हैं क्योंकि इस तरीके से आपको कैरोजल बनाना है। आइए जरा वी एस कोड में इसी कंटेनर के अंदर सबसे पहले आपको डॉट कैरोजल यानी कि एक क्लास ले लेना है कैरोजल के नाम से। इस तरीके से मैंने क्लास ले लिया। इसके अंदर होता है कैरोजल, एक और क्लास होता है इसके साथ में ही स्लाइड, यानी कि carousel slide, sorry control Z, carousel के बाद एक और क्लास यहाँ पर डिफाइन करेंगे स्लाइड, और उसके बाद जो है data hyphen B S hyphen right ये डिफाइन करेंगे और इसकी वैल्यू जो हो जाएगी वो हो जाएगी कैरोजल, यानी कि कैरोजल ये डिफाइन कर देंगे। बस इतना डिफाइन करना है। इसके बाद आपको आगे काम करना है, ठीक है। तो इसके अंदर यहाँ पर इसके अंदर होता है कैरोजल हाइफन इनर होता है और भी बहुत सारी। यहाँ पर देखते हैं शायद एक एक्स्ट्रा ब्रेक ये लगा हुआ इनर काम है तो हटा दूंगा मैं, ठीक है। तो हमने लगाया कैरोजल स्लाइड और carousel hyphen data B S guide हमने लगा दिया। उसके बाद होता है कैरोजल हाइफन इनर, तो ये भी हमने यहीं से देखा। देखिए ज़रा कैरोजल हाइफन इनर के अंदर आपका सारा कैरोजल आइटम बनता है। ये देखिए ये वाली क्लास लगानी है, ठीक है। तो ये क्लास हम लोग लगा देंगे, तो ये इसके अंदर हमारा सारा आइटम होगा। तो ये जो आइटम है ये रिपीट होता है, देखिए है ना, ये रिपीट हुआ, ये रिपीट हुआ, तो उसके लिए लूप चलाएंगे क्योंकि हमारे पास भी मल्टीपल डेटा है। तो कैरोजल इनर सबसे पहले बनाइए इस तरीके से, ये मैंने क्लास ले लिया। अब इसके अंदर हमें डेटा को रिपीट करना है कैरोजल इनर के अंदर, तो हम JavaScript में काम करेंगे तब जाके कहीं, कहीं हमारा रिपीट होगा। तो आ जाइए जरा इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर, ये रहा आपका इंडेक्स डॉट जे एस। इसके अंदर आपका देखिए शो प्रोडक्ट coding है, show category, show case coding है। इसके जस्ट नीचे या ऊपर कहीं पर भी, इसके ऊपर एक काम करिए, कमेंट पास कर दीजिए कैटेगरी शो केस, मैंने डिफाइन कर दिया इस तरीके से कैटेगरी शो केस coding, आप यहाँ पर कमेंट पास कर दीजिए। इसके बाद ये आपका प्रोडक्ट शो केस, यानी कि यहाँ पर लिखिए जरा show product coding, show product coding, comment जरूर पास कर दिया करिए जिससे कि हमें फ्यूचर में याद रहे कि हमने कहाँ पर क्या काम किया था। इंटर प्रेस करेंगे, सबसे ऊपर ही इसका कोड करेंगे क्योंकि ये ऊपर रहेगा। ऐसा जरूरी नहीं कि ऊपर करिए, आप, आप नीचे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे हम show header case show case coding, या क्रिएट, या लिखिए carousel hyphen coding, carousel coding. बस इतना मैंने कमेंट पास किया। बस इसके जस्ट नीचे एक कांस्टेंट बना लूंगा, यानी कि फंक्शन बना लूंगा क्रिएट, क्रिएट कैरोजल के नाम से, है ना। बस इतना ही मैं बनाऊंगा इस तरीके से, क्रिएट कैरोजल फंक्शन इस तरीके से मैंने बनाया। और इसको मैं यहाँ पर देखिए डिफाइन करके मैंने इसको इसकी बॉडी बना ली। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको सारे कैरोजल को निकालना है, यानी कि जितना भी डेटा है कैरोजल के अंदर वो निकालना है। तो वो कहाँ पर होगा, इसको मैं कट कर देता हूँ, इसको भी मैं कट कर देता हूँ। ये देखिए इधर आएंगे, इंस्पेक्ट करके अगर आप देखेंगे लोकल स्टोरेज के अंदर तो उसको आपको सारा डेटा मिल जाएगा। देखिए मैं एप्लीकेशन में जाता हूँ इस तरीके से और यहाँ पर लोकल स्टोरेज के अंदर जाता हूँ। ये रहा हमारा लोकल स्टोरेज, इसके अंदर ऑल हेडर शोकेस डेटा इसी के अंदर सारा है। कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके इसकी को, और आपके पास एक फंक्शन है गेट ऑल डेटा के नाम से, उस वाले फंक्शन को कॉल, कॉल करेंगे। तो कॉन्स्टेंट बनाइए जरा इस तरह से, कंट्रोल we, इसी के नाम से मैंने कॉन्स्टेंट बनाया और यहाँ पर गेट ऑल डेटा इस वाले फंक्शन को मैंने कॉल किया और यहाँ से मैंने की दे दिया, तो वो डेटा निकाल के हमें दे देगा। हम चाहे तो यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग करके इस चीज़ को देख सकते हैं। तो मैंने कंसोल डॉट लॉग का यूज किया इस तरीके से और यहाँ पर ऑल हेडर शोकेस डेटा इसको मैंने प्रिंट कर दिया, ठीक है। टर्मिनेट करेंगे यहाँ पर। उसके बाद देखिए आपको क्या करना है, इसको फंक्शन को कॉल करना है। तो यहीं पर जरा कैरोजल वाले फंक्शन को कॉल कर दीजिए और सबसे पहले वी एस कोड में यानी कि आउटपुट में आएंगे और यहाँ से कैच को क्लियर कर लेंगे, यानी कि जितना भी कैच है उसको हम लोग क्लियर कर लेंगे, फिर हम काम करेंगे। तो कैच को क्लियर करने के लिए मैंने इस पर क्लिक कर दिया, ये देखिए कैच क्लियर हो रहा है।
ठीक है। कैच क्लियर होने के बाद रिलोड कर लेंगे इस तरीके से। रिलोड करने के बाद आप इंस्पेक्ट करके कंसोल में जाएंगे तो आपको डेटा दिख जाएगा, यानी कि एरे आ जाएगा। ये रन टाइम एरर है, इसको छोड़िए, अवॉइड करिए। कोई फोटो वगैरह नहीं आ रहा इसको ऐसे एरर है। तो देखिए तीन डेटा आया यहाँ पर, है ना, यही तीनों आपको कैरोसेल के रूप में प्रेजेंट करना है, ठीक है। तो इसके लिए लूप चलना पड़ेगा आपको। सबसे पहले हम ये चीज़ जरूर चेक कर लेंगे कि इसका लेंथ है कि नहीं। तो ये, ये हटाइए ज़रा, यहाँ पर हम चेक कर लेंगे इफ़ जो हमारा हेडर शोकेस है इसके डॉट लेंथ, हम इसको लेंथ चेक करेंगे इज ग्रेटर देन जीरो। अगर जीरो से बड़ा है तभी हम ये सारी चीज़ें क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो जीरो से बड़ा है तो हमें क्या करना है, अब डेटा क्रिएट करना है, यानी कि हमें आइटम्स वगैरह बनाना है। तो एक काम करिए ज़रा, ये जो पहला वाला है, ये जो आपका क्लास है, ये वाला पहला डिव है ना, ये देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक आइटम वाला, देख लीजिए ध्यान से, चार लाइन का कोड है। मैं चाहूँ तो लिख सकता हूँ इस चीज़ को, कोई इशू नहीं होगा, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ से कॉपी कर लिया। चलिए लिख देते, नहीं तो आप लोग को इशू होगा। चलिए कॉपी कर लीजिए, कोई इशू नहीं। लेकिन किसके अंदर डालेंगे हम उसको, पहले तो सेलेक्ट कर लीजिए। तो ये जो इनर वाला है इसको सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आइए ज़रा, लेट एक वेरिएबल बनाइए ज़रा कैरोसेल इनर के नाम से। तो मैंने कैरोसेल हाई कैरोसेल इनर इसके नाम से मैंने वेरिएबल बनाया और यहाँ पर मैं डॉक्यूमेंट का यूज करूंगा, डॉट क्वेरी सिलेक्टर डिफाइन करूंगा इस तरीके से, उसको मैं सेलेक्ट कर लूंगा। यानी कि डॉट ला के मैंने कैरोसेल हाइफन इनर इसको सेलेक्ट कर लिया। इससे क्या होगा कि वो हमारा सेलेक्ट होके इसके अंदर चला जाएगा और हम इसका यूज कर पाएंगे। इसी के अंदर हमें डालना है चीज़ों को। तो यहाँ पर आइए ज़रा, कैरोसेल हाइफन इनर इसका यूज करिए जरा, डॉट ला के इनर HTML डिफाइन करेंगे और प्लस इक्वल टू इस तरीके से, और बैक टिक का सिंबल देंगे, लास्ट में टर्मिनेट करेंगे इस तरीके से, इंटर करके, और जो आपने कॉपी किया था वहां से उसको पेस्ट कर दिया। थोड़ा इसको अरेंज करेंगे हम, इसको मैंने इस तरीके से टैब प्रेस करके <coughs> अरेंज कर लिया, ठीक है। ये थोड़ा अंदर की तरफ जाएगा, बस इतना करना है। देखिए इतना करते ही आपका क्या होगा, यहाँ पर रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे जब आप, तो देखिए इमेज नहीं आया। इमेज हम लोग शो करेंगे ऐसी। अच्छा इमेज शो, शो करना है आपको, तो देखिए कुछ नहीं। अच्छा एक और चीज़, हमें लूप चलाना चाहिए इसके लिए। हमने डायरेक्ट इस चीज़ को प्रेजेंट कर दिया, एक कंट्रोल एक्स करिए इस चीज़ को, कंट्रोल एक्स मैंने किया इस तरीके से। लूप चलाना होगा इसके लिए आपको, ठीक है। तो सबसे पहले लेट एक वेरिएबल डिक्लेयर करिए, सॉरी फॉर लूप चलाएंगे तो फॉर डिक्लेयर करिए। उसके बाद लेंथ चेक करने के बाद ही आपको लूप चलाना है। पहले तो हमने लेंथ चेक कर लिया, अब हम लूप चलाएंगे तभी तो वो रिपीट होगा। तो लेट एक वेरिएबल डिक्लेयर करिए जरा, डेटा के नाम से या किसी भी नाम से आप दे सकते हैं। ऑफ कीवर्ड का यूज करेंगे और यहाँ पर ऑल हेडर शोकेस डेटा इसके लिए लूप चलेगा, ठीक है। तो ऑल हेडर शोकेस इसके लिए मैंने डिफाइन किया लूप, और यहाँ पर मैं वो कोड डिफाइन करूंगा जो आपने वहां पर डिफाइन किया था, ठीक। अब इसी डेटा को अगर आप यहाँ पर कंसोल करेंगे, यानी कि कंसोल डॉट लॉग करेंगे इस तरीके से डेटा को, तो डेटा में क्या आ रहा है वो सबसे पहले देख लीजिए आप। टर्मिनेट यहाँ पर कर देंगे इस तरीके से, और हम रिलोड करके टेस्टिंग करते हैं इस चीज़ की। मैंने रिलोड किया, इंस्पेक्ट करके अगर हम कंसोल में जाएं, ये देखिए कंसोल में जाएंगे तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट आया। अब इसी ऑब्जेक्ट के अंदर से अगर हम टाइटल हाइफन इमेज इस प्रॉपर्टी को रीड कर लें तो हमें ये वाला इमेज मिल जाएगा। आइए जरा यहाँ पर जो आपका एस आर सी लगा हुआ है इसको हटा दीजिए यहाँ से, और यहाँ पर डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटरल कर करिए इस तरीके से, और डॉट ला के data dot title hyphen image ये डिफाइन कर दीजिए, तो उसके आंसर से वो निकलेगा और यहाँ पर शो हो जाएगा। लेकिन एक और चीज़ देखिए जरा, मैंने रिलोड किया इस तरीके से, यहाँ पर शो तो हो गया, लेकिन देखिए प्रॉब्लम क्या होगी, ये मूव नहीं करेगा, क्योंकि अगर आप इंस्पेक्ट करेंगे इस चीज़ पे, यानी कि इंस्पेक्ट करिए ज़रा, और यहाँ पर जो आपका आइटम होगा, ये देखिए तीनों में एक्टिव लगा होगा, लेकिन किसी एक ही में सिर्फ एक्टिव होना चाहिए। जब तीनों को आप एक्टिव कर देंगे तो प्रॉब्लम ये होगी कि ये मूव नहीं करेगा, है ना। हमें किसी एक में ही एक्टिव लगाना है, तो इसका बहुत ही आसान सा सोल्यूशन है। इसको कॉपी करिए ज़रा, ये जो कैरोसेल हाइफन आइटम है, कंट्रोल सी कर लेंगे, यहाँ से एक्टिव हटा देंगे, हमें यहाँ पर एक्टिव नहीं लगाना है। ये जो लूप चल रहा है ना, इसके जस्ट बाहर कहीं पर भी आप इस चीज़ को कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर आके इसके जस्ट नीचे लूप के बाहर मैंने डिफाइन किया इस चीज़ को, कंट्रोल जेड मैंने डिफाइन किया डॉक्यूमेंट का यूज करके डॉट क्वेरी सिलेक्टर, इस तरीके से मैंने डिफाइन किया डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर, और इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ जो हमने कैरोसेल हाइफन आइटम दिया था क्लास, तो मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। अब अगर आपने क्वेरी सिलेक्टर लगाया तो ये पहला वाला सेलेक्ट हो जाएगा, यानी कि जो तीन यहाँ पर आया इन तीनों में से पहला वाला सिर्फ सेलेक्ट होगा। लेकिन अगर आपने क्वेरी सिलेक्टर और लगाया तो तीनों सेलेक्ट होगा। कहने का मतलब क्या है, क्वेरी सिलेक्टर सिर्फ लगाओगे तो ये पहला वाला यानी कि फर्स्ट वाला जो है वही सेलेक्ट होगा, सिर्फ ये वाला, ठीक है, ये वाला, ये वाला जो पहला वाला है, बस इसी में आप एक्टिव लगा दीजिए। तो डॉट क्लास लिस्ट डिफाइन करेंगे इस तरीके से, और डॉट ऐड डिफाइन करेंगे और इसमें क्लास ऐड कर देंगे हम एक्टिव। इतना ही करना है बस आपको। अगर आप हम रिलोड करें इस चीज़ की टेस्टिंग करने के लिए, मैंने रिलोड किया इस तरीके से, तो देखिए अब सिर्फ पहले वाले में एक्टिव आएगा, बाकी सब में नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पर इशू क्या है, कुछ इशू हो सकता है, इंस्पेक्ट करके देखते हैं कंसोल में एरर है कुछ। देखिए यहाँ पर आया can not read the property of null class list, class list बताया जा रहा है नल यहाँ पर कर। अच्छा डॉट छूट गया यहाँ पर, देखिए डॉट यहाँ पर लगाना भूल मैं भूल गया था, इसके वजह से प्रॉब्लम आई थी। तो आप डॉट नहीं छोड़े क्योंकि वो क्लास रिलोड करके टेस्टिंग कर लेते हैं इस चीज़ की। मैंने रिलोड किया, ये देखिए सारा डेट यहाँ पर आ गया ये चीज़। अगर आप इंस्पेक्ट करके अब देखेंगे इसमें तो सिर्फ आपको एक ही में एक्टिव दिखेगा। देखिए यहाँ पर भी कैरोसेल आइटम है, ये आपका एक कैरोसेल आइटम तीन बना, लेकिन एक्टिव कोई एक ही है। और देखिए मूव भी कर रहा है। अब जो एक्टिव हुआ ये वाला मूव करके अब इस पर एक्टिव आ गया। अभी देखिए जब ये दोबारा मूव करेगा तो इस पर एक्टिव आ जाएगा, है ना। इस तरीके से ये अलग अलग चीज एक्टिव करता रहेगा, ठीक है। ये हो गया हमारा। अब इसके जस्ट नीचे में गैप चाहिए था थोड़ा, तो ये जो आपका यहाँ पर आइए जरा, ये आपका पैडिंग फोर, ये जो इसके नीचे वाला कंटेनर है, इसमें आपको M T hyphen five define करना है, यानी कि margin top five, margin top five. Reload करके टेस्टिंग करेंगे, देखिए दोनों में गैप आ गया, ये मूव कर रहा है हमारा। अच्छा थोड़ा सा और ऊपर से गैप चाहिए हमें इस चीज़ में, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमने डिफाइन किया है मार्जिन टॉप हंड्रेड पिक्सल, थोड़ा सा इसको और बढ़ा दे क्या, मैंने सेवन, मैंने कर दिया वन ट्वेंटी कर दिया इस चीज़ को। देखते हैं कि नीचे आता है कि नहीं, रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे। नीचे तो था बट हमने ज़्यादा कर दिया। एक काम करते हैं फिर से वहीं पर लेके जाते हैं इस चीज़ को, यानी कि हंड्रेड ही रखिए इस चीज़ को। मैंने फिर से रिलोड करके टेस्टिंग की इस चीज़ की, हाँ परफेक्ट है, ठीक है। ये मूव कर रहा है हमारा जो, यानी कि जो हमारे द्वारा टाइटल लिखा गया, टेक्स्ट लिखा गया, वो आना चाहिए। अभी ये नॉर्मल आ रहा है, जो हमने कॉपी किया था वो आ रहा है, तो हमने जो लिखा है वो आना चाहिए। इसके लिए क्या करेंगे, इंस्पेक्ट करके देखिए जरा क्या लिखा था आपने। कंसोल में जाएंगे तो ऑब्जेक्ट जब ओपन करेंगे तो आपको पता चलेगा। देखिए टाइटल टेक्स्ट रीड करेंगे तो आपको टाइटल टेक्स्ट मिल जाएगा। इसी तरीके से सब टाइटल टेक्स्ट, टेक्स्ट रीड करेंगे तो आपको सब टाइटल टेक्स्ट मिल जाएगा। तो ये कहाँ प्रेजेंट करना है आपको, यहाँ पर।
यहाँ पर आइए जरा, ये रहा आपका जहाँ पर ये लिखा है ना लॉस एंजलिस, इसको सबसे पहले एच वन कर दीजिए आप इस तरीके से, और यहाँ पर भी आपको एच वन कर देना है, और यहाँ पर आपको डिफाइन करना है इस तरीके से डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटिल का चुनेंगे और डेटा डॉलर डॉट डेटा और डॉट टाइटल टेक्स्ट, तो मैंने डिफाइन कर दिया इस तरीके से टाइटल टेक्स्ट होगा, सिर्फ इस तरीके से डिफाइन कर देंगे। उसके बाद इस पूरी को कोड को कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके, ये जो पी टैग है इसको रिप्लेस कर देंगे इससे, और यहाँ पर एच फोर कर देंगे आप, एच फोर, और यहाँ पर भी लास्ट में भी एच फोर हो जाएगा, और डेटा के अंदर से डॉट सब टाइटल टेक्स्ट इसको रीड कर लेंगे। तो देखिए मैंने इस तरीके से स्पेलिंग लिख रखा है, इसके वजह से ऐसे ही लिखा मैं, इसको मैं कट कर देता हूँ, रिलोड करके टेस्टिंग करूंगा तो देखिए यहाँ पर हमारा टेक्स्ट भी आ गया। इसका कलर आना चाहिए, तो कलर आना के लिए आपको यहाँ पर डिफाइन करना है स्टाइल, तो यहाँ पर आइए ज़रा स्टाइल लगाएंगे इस तरीके से, और सॉरी स्टाइल इस तरह डिफाइन करेंगे, और कलर नाम का जो प्रॉपर्टी उसको रीड करेंगे, कलर मैंने रीड किया, और यहाँ पर डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटिल का यूज करेंगे, और इसका वैल्यू बना देंगे हम data dot title colour, data dot title colour, ये मैंने डिफाइन कर दिया इस तरीके से। इसके साथ साथ एक और प्रॉपर्टी आपको डिफाइन करना है, तो इसको कॉमा से नहीं सेपरेट करेंगे, उसको टर्मिनेट करेंगे। उसके बाद आपको फॉन्ट साइज डिफाइन करना है, तो font size, font hyphen size होता है, इस तरीके से लिखेंगे, और इसका वैल्यू बना देंगे हम इक्वल टू का सिंबल नहीं देंगे, कॉलन का सिंबल देंगे, डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटिल का यूज करेंगे, और यहाँ पर data dot font size, data dot title size, title size ये डिफाइन कर देंगे। और यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर जहाँ पर हमने ये लिखा था, यहाँ पर होता है टाइटल कलर। चलिए टाइटल कलर ही है, कोई इशू नहीं है। नीचे वाले में सब टाइटल साइज हो जाएगा, तो यहाँ पर हमने सब टाइटल साइज ये कर दिया, और यहाँ पर भी आपका हो जाएगा सब टाइटल कलर, तो मैंने डिफाइन कर दिया था इसे सब टाइटल कलर। देख लेते हैं कि कलर आया कि नहीं। अच्छा, यहाँ पर जो यस होगा वो स्मॉल होगा, एस यू वी, और टी जो है वो कैपिटल होगा। इस तरह से आपको लिखना है, ध्यान से देख लीजिए जरा, कोई इशू नहीं होना चाहिए। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे, देखिए दोनों में कलर आ गया। इसका अलाइनमेंट भी सेट होना चाहिए, इसका जो अलाइनमेंट है वो सेट होना चाहिए उसके अकॉर्डिंग। एक और चीज़ देख लीजिए ध्यान से, हमने यहाँ पर स्टाइल लगा के कलर डिफाइन किया, उसके बाद वैल्यू, जिस तरीके से आप नॉर्मल स्टाइल लगाते हो ना, बस उसी तरीके से आपको लगाना है। अगर आपको यहाँ पर इस तरीके से प्रॉब्लम हो रही है तो यहाँ पर कोई भी एच वन बनाएंगे उसमें जो है लिख लेंगे। जैसे मैं यहाँ पर आपको समझाता हूँ इस चीज़ को, मैंने एच वन लिया एक इस तरीके से, और यहाँ पर मैंने स्टाइल डिफाइन किया इस तरीके से, sorry control Z, H one के अंदर मैंने स्टाइल डिफाइन किया और कलर नाम का प्रॉपर्टी मैंने रेड रखा है इस तरीके से, कि कलर रेड रखा। उसके बाद मैंने यहाँ पर फॉन्ट साइज डिफाइन किया, तो फॉन्ट हाइफन साइज मैंने डिफाइन किया 64 पिक्सल। तो बस यही दोनों लगा के बस यहाँ से कॉपी कर लेना इस चीज़ को। उसके बाद जहाँ पर कलर हटा के इसके से डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटिल का यूज कर लेना और यहाँ पर अपना कलर का नाम दे देना। यहाँ पर भी आपका जो पिक्सल है डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटिल का यूज करेंगे और यहाँ पर डिफाइन कर देंगे, ठीक है। तो ये मैं समझाने के लिए ऐसा बताया ताकि आप यहाँ से भी हिंट लेके इस तरीके से कर सकते हो।
क्योंकि क्योंकि जब आप इसमें काम कर रहे होंगे ना तो आपको यहाँ पर हिंट नहीं मिलता, क्योंकि बैक टिक के अंदर हो आप। इसका अलाइनमेंट भी सेट होना चाहिए, तो अलाइनमेंट सेट करने के लिए ये जो कैप्शन है ना इसको आपको मूव करना होगा, यानी कि जो कैप्शन है इसके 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 अंदर कुछ प्रॉपर्टीज और वैल्यू लगाना होगा, तब जाके इसका अलाइनमेंट हमारा सेट हो पाएगा। तो आइए जरा, ये जो हमारा डिव है ना, सॉरी ये जो एच फोर और एच वन है इसको थोड़ा कंट्रोल एक्स कर लीजिए, इसको एक डिव के अंदर रखेंगे, यानी कि इसको हम एक डिव के अंदर रखेंगे। तो डिव को सबसे पहले स्टार्ट कर क्लोज कर दिए, उसके बाद यहाँ पर आके डिव स्टार्ट करेंगे इस तरीके से, इसके बीच में लेके आएंगे कर्सर अपना और यहाँ पर इंटर प्रेस करके कंट्रोल भी कर देंगे। ये मैंने इस एक डिव के अंदर रखा, थोड़ा सा इस तरह से डिफाइन करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर यानी कि ये जो है इसमें आपको डी हाइफन फ्लेक्स सबसे पहले लगा देना है। उसके बाद जो आपने सेट किया था एच अलाइन और वी अलाइन उसको आपको सेट करना है। तो स्टाइल लगाएंगे इस तरीके से, यानी कि स्टाइल कीवर्ड का यूज करेंगे और यहाँ पर डिफाइन करेंगे हम इस तरीके से। सबसे पहले आपको जस्टिफाई हाइफन कंटेंट डिफाइन करना है, तो लिखिए जरा जस्टिफाई हाइफन कंटेंट, ये डिफाइन कर देंगे इस तरीके से, और इसका वैल्यू डिफाइन कर देंगे हम डॉलर के साथ एच अलाइन, यहाँ पर डिफाइन कर देंगे H data dot H align, data dot H underscore align, ये मैंने डिफाइन कर दिया इस तरीके से। उसके बाद आपको यहाँ पर टर्मिनेट करना है और यहाँ पर अलाइन हाइफन आइटम्स का वैल्यू डिफाइन करना है, तो अलाइन हाइफन आइटम्स ये मैंने डिफाइन किया और यहाँ पर इसका वैल्यू हो जाएगा वी अलाइन। तो डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटरल का करता हूँ और यहाँ पर मैं डिफाइन कर देता हूँ data dot v align, v underscore align, ये हमने सेट कर रखा है ऑलरेडी। अगर आप इस ऑब्जेक्ट को देखोगे जो आपने प्रिंट कर रखा है, इंस्पेक्ट करके जाइए जरा, ये जो ऑब्जेक्ट आता है ना इसके अंदर सब कुछ है। ये देखिए एच अलाइन है, वी अलाइन है, तो इससे क्या होगा, आपका अलाइनमेंट कंट्रोल होगा। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो ये इधर आया, लेकिन ये सही से कंट्रोल नहीं हुआ। अब सही से कंट्रोल होने का रीजन है दोस्तों कि इसमें जो है आपको हाइट लगाना होगा, तो एच हाइफन हंड्रेड ये डिफाइन कर दिया। इसका मतलब क्या हो गया कि जो है हाइट हंड्रेड परसेंट। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो ये अपने पोजीशन पे आ जाएगा, ये देखिए ना। अच्छा, एक और चीज़ इसमें प्रॉब्लम होगी कि जब इसमें जो है यानी कि जो हमें हमें एक और चीज़ को कंट्रोल करना होगा। देखिए अभी इसका जो टेक्स्ट है वो सेंटर में है, तो बाय डिफॉल्ट जो है वो टेक्स्ट सेंटर होता है। कहने का मतलब क्या है, अगर हम यहाँ पर टेक्स्ट हाइफन स्टार्ट कर दें, यानी कि जो कैप्शन हमारा टेक्स्ट स्टार्ट करें इसके अंदर, तो क्या होगा, ये ये इस तरह से सेंटर में नहीं दिखेगा टेक्स्ट। रिलोड करेंगे तो देखिए ये स्टार्टिंग में इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। ये जो टेक्स्ट है इस तरीके से दिखेगा, तो इसको हमें कंट्रोल करना है। तो यहाँ पर इस चीज़ को हम डायरेक्ट इस तरीके से नहीं लिख देंगे, इसको हटाइए यहाँ से, ऊपर की तरफ आइए, इसके जस्ट ऊपर सबसे पहले तो एक वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया जरा, लेट टेक्स्ट अलाइन के नाम से। तो टेक्स्ट अलाइन इसके नाम से मैंने वेरिएबल डिक्लेयर किया इस तरीके से। यहाँ पर एम्प्टी वेरिएबल टर्मिनेट करेंगे और जो फॉर है इसके जस्ट ऊपर यहाँ पर काम करना है आपको, ठीक है। ये डेटा हटा दीजिए, इसका कोई भी काम नहीं। एक कंडीशन पास करेंगे, इफ जो हमारा डेटा है data dot H align and H underscore align, इसको चेक कर लीजिए, इक्वल्स टू इक्वल्स टू अगर हमारा ये सेंटर के बराबर आ रहा है, यानी कि ये हमारा जो है अगर सेंटर के बराबर आ रहा है तो हम क्या करेंगे, जो टेक्स्ट अलाइन है हमारा, यानी कि जो टेक्स्ट अलाइन है इसकी वैल्यू डिफाइन करेंगे हम, text align equals to flex start define कर देंगे। तो फ्लेक्स हाइफन स्टार्ट ये डिफाइन कर दीजिए जरा, अगर ये सेंटर के बराबर आ रहा है तो।
अदरवाइज फिर से इसका एल्स डिफाइन करेंगे तो एल्स डायरेक्ट लिख दीजिए इस तरीके से। एल्स के वाला यानी कि वी अलाइन आ सकता है सेंटर, तो हम इसका जो वैल्यू है उसको डिफाइन कर देंगे हम। अच्छा, यहाँ पर हम टेक्स्ट स्टार्ट या फ्लेक्स स्टार्ट नहीं डिफाइन करेंगे, टेक्स्ट स्टार्ट डिफाइन करेंगे, ठीक है। <coughs> तो मैंने टेक्स्ट स्टार्ट डिफाइन किया, उसके बाद आपको इसको कॉपी कर लेना कंट्रोल सी करके, और एल्स में भी आपको सेम चीज डिफाइन कर देना इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर तो टेक्स्ट अलाइन का वैल्यू अब डायरेक्ट आपको कहाँ यूज करना है, ये जो टेक्स्ट अलाइन है इसको कॉपी करें कंट्रोल सी करके, यहाँ पर जहाँ पर अभी हमने टेक्स्ट अलाइन लगाया था कैप्शन के अंदर, यहाँ पर तो डॉलर के साथ आप यहाँ पर स्पेस देंगे डॉलर के साथ टेक्स्ट अलाइन का यूज कर लेंगे, तो ये देखिए इसका अलाइनमेंट अब ठीक हो जाएगा। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो देखिए अब इसका अलाइनमेंट हमारा ठीक हो गया, इसका कलर भी आ गया, सब कुछ आ गया, बटन नहीं आया तो बटन भी आना चाहिए। इसके लिए क्या करेंगे, ये जो आपका डिव है ना इसके जस्ट नीचे एक और डिव ले लेंगे इस तरीके से, यानी कि डिव को क्लोज करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर डिव को स्टार्ट करना है इस तरीके से, यहाँ पर इंटर कर लेंगे और यहाँ पर आपको डिफाइन करना है बटन को, तो डॉलर के साथ टेम्पलेट लिटिल का करिए और data dot button, data dot button इसको यूज कर लीजिए, सारा बटन आ जाएगा। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो देखिए दोनों बटन आया, लेकिन ये इसके नीचे आना चाहिए, ये यहाँ पर आ रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? तो मेरे ख्याल से ब्रेक पॉइंट इसका डी फ्लेक्स की वजह से शायद ऐसा हो रहा हो। तो हम सबसे पहले ये चेक करेंगे कि डी फ्लेक्स इसका सही से वर्क कर रहा है कि नहीं। तो एच एल आई हमने डिफाइन किया था डी हाइफन फ्लेक्स, स्टाइल लगाया था हमने justify, justify hyphen content hyphen, अच्छा जस्टिफाई हाइफन कंटेंट ये हमने डिफाइन किया था, इसका वैल्यू फ्लेक्स स्टार्ट, ठीक है। उसके बाद अलाइन हाइफन आइटम्स ये हमने डिफाइन किया था, इसका वैल्यू हमने डिफाइन किया था डेटा डॉट वी अलाइन, ठीक है। तो ब्रेक होके आना चाहिए इस चीज़ को। हो सकता है कि हमें इसमें जो है फ्लेक्स फ्लेक्स कॉलम भी लगाना हो, ऐसी जरूरी नहीं कि आपका डायरेक्ट शो हो जाए ऐसा, तो ठीक है। एक बार रिलोड कर लेते हैं जरा, यहीं पर दिख रहा है, ब्रेक होने के आना चाहिए चीज़। एक काम करिए, इस चीज़ को कंट्रोल एक्स करिए यहाँ से और इस बटन के नीचे डिफाइन करिए जरा, एंड का इसके एंड में जाएंगे तो मैं एंड में जाऊंगा और इसके जस्ट नीचे डिफाइन करता हूँ, देखता हूँ यहाँ पर आता है कि नहीं। रिलोड करेंगे, ठीक है, यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो ये जो एच फोर है इसके जस्ट नीचे डिफाइन करेंगे, यानी कि एच फोर के नीचे डिफाइन करेंगे। एक काम करिए, इसके अंदर ही डिव रहेगा वो, तो कंट्रोल एक्स करिए जरा, कंट्रोल जेड करिए पहले, तो कंट्रोल जेड मैंने किया। देखिए ये जो दोनों डिव है ना, ये जो आपने कंट्रोल जेड अभी डिव बनाया था नया वाला, इसको कंट्रोल एक्स करिए, ये आपका इसके अंदर ही रहेगा, यानी कि ये जो आपका एच फोर है ना इसके जस्ट नीचे रहेगा। तो एंड में जाएंगे और यहाँ पर इंटर प्रेस करेंगे कंट्रोल we, इसके अंदर ही रहेगा ये डिव, ठीक है, एच फोर के बिल्कुल सामने रहेगा। ये मैंने डिफाइन कर दिया। अब हम रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट आएगा। ये देखिए उसी जगह पे आया, सही है। हमें यहाँ पर नेक्स्ट और प्रीव का आइकन बनाना है, तो नेक्स्ट और प्रीव का आइकन बनाने के लिए डब्ल्यू थ्री स्कूल पे जाइए, नीचे की तरफ जाके देखेंगे तो देखिए यहाँ पर btn left and right controls icon ये डिफाइंड है। इसको यहाँ से लेकर के यहाँ तक कॉपी कर लेंगे कंट्रोल सी करके। देखिए मैंने कहाँ तक कॉपी किया, ध्यान से कॉपी कर लेंगे इस चीज़ को।
और यहाँ पर आपको नहीं डिफाइन करना है, लूप के अंदर नहीं डिफाइन करना है इस चीज़ को, नहीं तो ये भी रिपीट हो जाएगा। आपको लूप, लूप के बाहर यानी कि लूप के बाहर जाना है और फिर से इस वाले को डिफाइन करना है, कैरोजल हाइफन इनर को। तो कैरोजल हाइफन इनर इसको डिफाइन करिए जरा, सॉरी कैरोजल हाइफन इनर ये डिफाइन करेंगे, डॉट इनर HTML डिफाइन करेंगे और प्लस इक्वल टू इस तरह से डिफाइन करेंगे, बैक टिक का सिंबल देंगे, लास्ट में टर्मिनेट करेंगे और यहाँ पर हम इस चीज़ को कंट्रोल भी कर देंगे। ये हो गया। इसको थोड़ा अरेंज भी कर लेते तो मैंने अरेंज कर लिया। उसके बाद देखिए जरा डिव हमारा एक क्लोज, अच्छा ये डिव नहीं रहेगा, एक्स्ट्रा डिव क्लोज हो चुका है यहाँ पर, तो आप इसको हटा देंगे, ठीक है। अब देखिए जरा हम रिलोड करके टेस्टिंग कर लेते हैं सबसे पहले कि हमारा जो आइकन है वो बना कि नहीं। ये देखिए यहाँ पर बन गया, यहाँ पर भी बन गया। तो इस पर क्लिक होने पे ये चीज़ मूव होना चाहिए। तो देखिए इसमें क्या आईडी लगी हुई है, देखिए किसको टारगेट कर रहा है, data hyphen B S target जो है ये है डेमो। इसको कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके और यहाँ पर आइए, जो कैरोजल है इसके अंदर आईडी लगा दीजिए डेमो, बस इतना ही लगाना है आपको और कुछ नहीं करना है। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे इस चीज़ की तो अभी हमारा मूव होने लगेगा। ऐसे इस पर क्लिक करेंगे, ये देखिए मूव होने लगा है ना। इस तरीके से क्लिक करते जाएंगे ये मूव होता जाएगा। ये देखिए ध्यान ध्यान से। तो हमने कैरोजल बनाया, ठीक है। तो थोड़ा सा हेल्थ का इशू चल रहा है, इसके वजह से वॉइस वगैरह में हो सकता है कि प्रॉब्लम हो, आप लोगों को समझने में कुछ इशू हो तो बताइएगा, कोई इशू नहीं है, मैं आपको समझाऊंगा उस चीज़ को। शायद मैं अच्छे से ना समझा पाऊँ, समझा पाया हूँ आज, हो सकता है इसकी वजह से आप लोगों को कुछ दिक्कत हुआ तो ज़रूर पूछना, आपकी हेल्प कर दी जाएगी। Thanks for enjoying the education of just for code. See you soon.